लो डियर स्टुडेंट्स स्टुडेंट्स आज का जो मेरा टोपिक है वह वह EASR EASR का फुल फॉर्म होता है अरथ्रोसाइट सेडिमेंटेशन रेट इसका मतलब होता है कि जो हमारे RBC होते हैं उनको एक घंटे में वो कितना सेडिमेंट हो जाते हैं वो कितना नीचे बैठ जाते हैं उस सेडिमेंट को हम और उपर प्लाजमा कितना होता है उसकी रीडिंग को हम नौट करते हैं वन आवर में और उसके बाद फिर हम उसको रिपोर्ट करते हैं इसमें अब्जेक्टिव हैं यह सबसे पहले EASR क्या होता है इसका प्रिंसिपल क्या होता EASR का मेकैनिजम क्या है ऐसे कौन से फेक्टर है जो अफेक्टिंग करते हैं EASR को और कौन-कौन से मेथर्स होते हैं जिसके दुआरा हम EASR करते हैं लबोटरी में और उसके बाद हम बताएंगे क्लिनिकल सिगनिफिकेंस के बारे में EASR के जो क्लिनिकल सिगनिफिकेंस हो क्या होते हैं और उसके बाद एरर्स क्या क्या इसमें गलतिया हो सकती हैं उनके बारे में इसमें आपको समझाएंगे यह यहाँ पर इसमें बताया हुआ है कि जो हमारा ESR होता है वो एक घंटे में उसको मेजर किया जाता है कि कितना हुआ पर RBC नीचे सैटल होते हैं और जो उपर प्लाजमा होता है वो कितना आता है और यह टेस्ट अंटी-कोग्लिटिज ब्लड में किया जाता है इसमें जो total जो हमारी है जो इसमें दिखा रखा है 200 mm जो है इसकी length होती है और इसमें हम उपर mark 0 होता है और 2020 का आपस में mm का difference होता है उसमें 0 mark तक भरके फिर हम 1 hour के लिए इसको leave कर देते हैं यह जो है एक non specific test होता है जो कि यहां पर inflammation को indication करता है कोई specific test नहीं है किसी disease के लिए यह initial screening test होता है हमारा जो कि किसी बीमारी को follow up करने के लिए किया जाता है और इसके अलावा जो हमारा treatment चलता है patient का उसकी therapy को monitoring करने के लिए disease को progression के लिए इसको करते हैं यह test बहुत easily perform हो जाता है inexpensive है और इसकी reading जो है mm पर hour में दी जाती है इसके बाद है जो इसका हम acute phase है इसके बारे में बात करेंगे अगे कि इसका जो acute phase होता है वो क्या होता है यह इसका mechanism होता है जो ESR है वो determined किया जाता है by the interaction between the factors that promote fibrinosan और इसके अलावा जो negative charge होता है RBC के उपर उन दोनों के उपर यह depend करता है जिसके कारण RBC नीचे sediment होते हैं normally जो RBC होते हैं उनीचे धीरे-धीरे settle down होते हैं क्योंकि उनमें weight होता है और जो plasma होता है वो थोड़ा light weight होता है लेकिन normally उनमें Rolex formation बनता नहीं है Rolex formation का मतलब होता है जैसे pills होते हैं सिक्ये को सिक्ये के उपर रखते हैं उसको हम Rolex formation को बोलते हैं उसके बनने से जब RBC आपस में ऐसे Rolex formation में आ जाएंगे तो weight ज़्यादा बनेगा और वो नीचे ज़्यादा बैठेंगे और plasma जो है उपर ज़्यादा आ जाएगा तो negative charge होने के कारण जो है वो नमें Rolex formation नॉर्मली होता नहीं है Rolex जो formation होता है वो तभी होगा जब कुसी patient को कोई problem होगी RBC में कोई problem होगी तभी ज़्यादा maximum हमें उसमें Rolex formation देखने को मिलेगा plasma proteins होती हैं ब्लड में, fibrinosan होता है और red cells को membrane में जितने भी है ये neutralize करते हैं उसको ताकि वो आपस में जो है ज़्यादा आपस में Rolex ना बने क्योंकि उनके उपर RBC को उपर negative charge होता है और cell को जो है वहाँ पर वो attention करने में जो है वो promoting करते हैं, help करते हैं ESR directly जो है proportional होता है weight और cell aggregation के और inversely proportion होता है surface area कितना surface area है उसके लिए ये क्या होता है, ये inversely proportional होता है यहाँ पर ये इसका time बता है जो हमारी stage होती है Rolex formation की, aggregation 10 minute होता है जो हम इसको Rolex formation में बोलते हैं, sedimentation और setting जो है वो 40 minute होता है अगले और stage जो packing होती है वो last 10 minute होता है, total जो hour होता है वो पूरा हमारा होता है 60 minute और last के 10 minute जो है बहुत important होते हैं क्योंकि इसमें maximum जो है ESR fall होता है यह यहां पर effect है जो increase करते है ESR को old age में ज़्यादा हो जाता है female, pregnancy, anemia, RBC abnormalities, macrositosis, technical factors, dilution problems, increased temperature of the specimen, tilting RBC tube, elevated fibrinogen levels, infection, inflammation and malignancies इन में जो है ESR जो है इसकी level जो है वो normal से जादा हो जाता है, कुछ factor होते हैं जो इसमें decrease करते हैं ESR को जैसे extreme leukocytosis, जाद है leukocyte है उसमें, polycythemia है उसको, RBC abnormalities है, spirocytosis है, microcytosis है, inadequate mixing, proper तरीके से mixing नहीं किया है, bloated blood ले लिया वहाँ पर, ESR का tube short है, और उसको protein abnormalities है, hypofibrinemia है, तो यह सब जो problems होती हैं, इसमें decrease करते हैं, ESR को उसके जो उसमें factor होते हैं, और any drugs that alter to ESR, कोई drugs दवाईयां होती हैं, जो उसको alter कर सकती है, ESR में report में कुछ problem कर सकती है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे, कि वही कुछ ऐसे drugs होते हैं, उनको लेने से हमारा blood जो है, पतला या मोटा हो जाता है, तो वो भी जो हैं हमापे, ESR में effect करते हैं, इसके method हैं हमार पास, एक वेस्टरग्रन method, विन्टोप method, लेन्डूई method और एटोमेटिक ESR method, चार तरीके से हम जो हैं, ये ESR perform करते हैं, पहला वेस्टरग्रन method होता है, ये main method हैं हमारा, इसके दुवारा जो है, टेस्ट किया जाता है, इसमें हमेंची वेस्टरग्रन पि इसमें होता है, वेस्टरग्रन इस्टेंड चाहिए, एंटिकोग्रन डाइलूचन सोलूशन चाहिए, टाइस ओडियम साइटे, 4 is to 1 रेशो, और इडिट ये जो है, वो भी इसमें चल सकता है, इसके बाद हम क्या करेंगे, ब्लड लेंगे, उसको अच्छी तरह करेंगे, और वन अवर तक वेट करेंगे, वन अवर के बाद जो उपर प्लाजमा होगा, उसको देखेंगे, हम कितना प्लाजमा उपर है, उसकी रिपोर्ट हम, वन अवर के बाद, mm पर अवर में इसकी रिपोर्टिंग करेंगे, ये नॉर्मल वैल्यू है, इसके जो हमने method करेंगे इसमें सबकी जितने method होता है सबकी values अलग-अलग होती है male 50 year के उपर है तो 0 to 15 mm per first hour male जो है more than 50 year है तो 0 to 20 mm per first hour female 50 year है तो जादा है तो जो है वाप 0 to 20 mm और female 50 year से जादा है तो उसकी है 0 to 30 mm per hour और बच्चों में 0 to 10 mm per hour ये normal range है male और female की इसके advantage क्या होता है ये more reliable method होता है और accurate report देता है disadvantage क्या है इसके इसमें ज्यादा blood की ज़रूवत पड़ती है इसको fill करना difficult होता है PCV हम नहीं कर सकते इसके साथ में PCV के लिए लग से हमें test लगाना पड़ेगा और mouth pipetting जो है जो human beings होते है टेकनीशन होते है उनके लिए ये heart just होती है accidental होती है इसके बाद अगला method है हमारा windrop method windrop method जो इसमें advantage होता है ये दो test एक साथ कर सकते हैं PCV होता packed cell volume इसमें requirement में चीए windrop tube, windrop stand, anti-coagulated blood, EDTA या double oxidative blood जो भी हमारे पास होगा वो इसमें चलेगा windrop method में हम क्या करते हैं पहले सबसे पहले जो blood है उसको लेके हम mix करते हैं अच्छे तरीके से इसके बाद जो हमारी long daily होती है उसके दुआरा या पासर पेपेटर long उसके दुआरा 0 mark तक उसमें हम भरते हैं blood windrop tube में और one hour के लिए जो stand है windrop इसमें हम रखतेते हैं एक घंटे बाद उसकी report note करते हैं और उसको फिर हम जो patient है उसको दे देते हैं यह इसकी normal value है male में 0-9 mm per first hour female में 0-20 per first hour और children में 0-13 mm per first hour कि इसकी normal value है हर एक technique की normal value अलग-अलग होती है ESR में जो हमारे methods होते हैं इसके बाद है modified जो हमारा vestagrant method है इसमें EDTA blood चाहिए हमें जो हाँ पे हम sited की जगे यूज कर सकते हैं 2 ml EDTA blood और dilute करेंगे 0.5 ml 3.8% जो हमारा thysodium citrate है यह 0.85% normal saline है उसमें हम उसको add करते हैं उसके बाद micro sedimentation method होता है जिसको हम landu method बोलते हैं इसका यूज जो है infant जो होते हैं micro method बोलते हैं जो infant होते हैं जिन पे blood कम आता है उनके लिए use किया जाता है इसमें हम capillary जो blood लेते हैं heel finger tip top में से और 5 gram जो है trisodium citrate मिलाते हैं और pipette जो है वो 0 to 50 mm होती है pipette stand होना चाहिए success होना चाहिए suction जो उसके blood pipette में भरेंगे और जो हमारी capillary जो होनी चाहिए blood collection के लिए available होनी चाहिए सबसे पहले जो है लेंगे हम pipette को attach करेंगे section में device में और उसमें draw करेंगे 5.0 gram per dl citrate solution हो लेंगे और उसके बाद blood लेंगे उसमें और लेने के बाद में फिर हम उसको दोनों को आपस में mix करेंगे bulb की help से और 0 mark तक भढ़ने के बाद में फिर उसको vertical रखतेंगे हम space में जो हमारा stand है उसमें और एक घंटे बाद उसकी हम reading not करेंगे इसकी reference value है male में 0 to 5 mm per first hour female में 0 to 8 mm, newborn में 0 to 2 mm और neonates जो होते हैं उनमें 3 to 13 mm per first hour यह इनकी normal value है इस method की और automatic method होता है उसके नाम है vis metric 20, esr state plus, sediment 15 और jetta sedimentation ratio यह अलग लग जो है automatic method है इनमें हमें ज्यादा कुछ नहीं करना होता और अपने आपी blood उपर तक आ जाता है और एक घंटे बाद इन के remote हम note करते हैं vs जो हमारा metric 20 method है automatic होता है यह और इसके अंदर blood collect होता है क्वेट के अंदर और sample जो है उसमें हम रख देते हैं और 18 degree slanting में हम जो है accelerate करते हैं SR को और उसके बाद में जो 20 ml जो 20 हमारा blood sample है वो इसमें कर सकते हैं हम measure कर सकते हैं और इसका result जो है वो west background जो method होता है उससे एक तरह से compare कर सकते हैं method है यह और approximately 25 minute में जल्दी जो हमारा test हो जाता है और west जो हमारा other method है उसमें one hour लगता है इसका जो principle होता है वो blood जो collected करते हैं हम special quality के अंदर में sample mix करते हैं हम instrument के दुवारा हाँ पर और sample को allow करते हैं stand करने के लिए 18 जो हमारा degree होता है slant vertical position में और opto electrical जो sensor होता है वो इसमें major करता है ESR को और data जो है elipdate करते हैं उसमें print out निकलता है और print के हिसाब से फिर हम उसको reporting पास करते हैं यह मारा VES जो है metric 20 है जो हमारा instrument है automatic है और इसमें print जो निकलेगा यह ESR को 25 minute में हमें report दे देगा ESR stat plus यह एक certification based method होता है जो कि 5 minute में हमें ESR की report यह provide कर देता है और हमें जो result हो जल्दी देखने को यहां पर मिलता है इसका जो working principle होता है यह इसमें यहां पर दिया हुआ है step by step हम इसको यहां पर करते हैं और इसके बाद हमें जल्दी इसकी यह report 5 minute में report हम इसकी दे देते हैं यह हमारा ESR place plus है जो automatic method है machine है यह इस machine के दुआरा हम यह test perform करते हैं sediment में जो 15 है उसमें हम क्या करते हैं वहां पर जो वे स्टगनर पीपट होती है उसके अंदर जो है 15 automatic ESR reader होते हैं और वो excrete करते हैं sedimentation में control करते हैं उसको महां पर और उसके बाद जो blood हम लेते हैं इसके अंदर में infant से बच्चों से लेने के बाद उसमें उसको हम डालते हैं और जो हमारा report है 15 minute में आ जाता है और LCD display में इसकी report आती है और इसमें यह machine के दुआरा print out पी ले सकते हैं और उसकी memory में जो हमारी report है वो store भी हो सकती है इसके advantage क्या है एक तो हमारा क्या है कि इसमें जो technician उनका time बसता है report जल्दी मिलती है और safety होती है main जो laboratory technician है उसकी और इसमें जो हमारा laboratory information system है वो अच्छा हो जाता है smaller volume sample यूज कर सकते हैं blood का और report जो है वो हमें जल्दी यहां पे मिल जाती है एक गंटा में wait नहीं करना होता source of error क्या हो सकते हैं improper ratio हमने blood का anticonder ratio proper नहीं लिया है hemolize blood हो गया, clotary blood हो गया और bubbles आगे उसमें या कुछ उसमें sunlights के कारण, vibration के कारण, small bore size के कारण, dirty यह सब wet tube इनके कारण जो है report में change आ सकते हैं delay in performing देर test में देर दिले कर दिया तो यह सब source of errors होते हैं और कुछ pathological conditions होती हैं जो की associative होती हैं जिसमें ESR increase हो जाता है जैसे बिमारी होते हैं, rheumatid fever, rheumatoid arthritis, temporal arthritis, poly, myelasia, rheumatasia, acute, myocardial infraction, malignancies, tuberculosis, anemia यह इन में जो हैं जो हमारा जो report है वो increase हो जाता है, जो main उसको बेसेंड को बिमारी है condition with the associated with the very high, मतब 100 से भी जादा, जैसे multiple myeloma है किसी को connective tissue disorder इसको SLE बोलते हैं, RA बोलते हैं, systematic lupus arthematosus, rheumatoid arthritis, other autoimmune जो disease होती हैं tuberculosis में, megalignancy, severe anemia में, 100 से भी उपर जो ESR है वो चला जाता है और कुछ conditions इसमें low हो जाता है, जैसे polycythemia, severe leukocytosis, sickle cell anemia, उसमें आर बिसे का size change हो जाता है, sickle की तरह हो जाते हैं, heretri spirocytosis, congestive cardiac failure, corticosteroids using करता है, जो खाता है steroids, hypofibrinemia जिसमें फिबरिन की मातरा कम होती है, इसमें जो है इनका ESR जो हो जाता है उसके बाद corrected कर सकते हैं ESR को हम, जितने भी influence factor होते हैं, उनको वहां से हम minus करके ESR को हम correct कर सकते हैं, जहां पर red blood cells जो हैं, उनके volume के हिसाब से वहां पर counting के हिसाब से हम ESR को correction करके report दे सकते हैं, इनका जो correction होता है, वो depend करता है कि हमारा RBC count कितना है, वो RBC count के विसाब से फिर हम उसके report देते हैं, और इसमें बताया हुआ है कि जो 42% है, वो 100 ml of female पे और 47% जो है 100 ml of male से हैं उसमें, यह हमारा जो है PCV का method होता है, इसको हम PCV के base पे भी इसकी report जो हम दे सकते हैं, correction करके, और इसकी कुछ limitations है ESR की, ESR जो है एक non-specific test है हमारा, जो कि कोई specific कोई बिमारी के नहीं करता है, यह बताता है कि कुछ न कुछ बोडी में infection है या कोई severe problem है, और इसमें जो है कोई diagnostic tool के हिसाब से हम इसको use नहीं कर सकते हैं, और कोई एक specific disease का indication इससे हमें नहीं मिलता है, clinical significance of ES ESR यह जो है बिमारी को follow up करने के लिए किया जाता है, किसी भी disease को prognosis करने के लिए जो है इस test किया जाता है, और अगर एक दो बार में जादा आ रहा है तो repeat करना पड़ता है हमें test को, दुबारा देखेंगे दो तिन दिन या एक अपते के बाद में, और organic or non-organic disorders हैं, उसक pro site sedimentation rate, हमने आपको इसके बारे में, इसके method के बारे में बताया है, हम इसको क्यूं करते हैं, इसके clinical significance, यह सारे मैंने इस lecture में बताये हैं, तो student, please, इसको आप देखिए और समझेए, again thank you, अच्चु